लाल करते हैं कि सब्सक्राइब बट्रिंग को प्रेस कर दो और गंटी बजा के अंदर आ जाओ वाल दोस्तों अगर आप एक Redmi Y1 और Y1 Lite यूजर है तो इस वीडियो को आप देखते रहिए दोस्तों आपके डिवैस के लिए MIUI ग्लोबल इस्टेबल अपडेट कुछ रेडव उजर को पुश कर दिया गया है यानि 95 परसेंट जो Redmi Y1 Y1 Lite यूजर है उनमेंसे 5% लोग को अपडेट पुश किया गया है ताकि वो इस अपडेट की टेस्टिंग कर सकें बता सकें कि वाइस अपडेट में कोई बग है यह नहीं है अगर कोई बग होता है तो अपडेट को सप्टेट कर दी जाएगा अगर बग नहीं होता है तो बहुत जल्दी आने वाले संदे तक आपको में भी हो सकता है कि अप्डेट आपके डिवास में देखने को मिल जाए हले कि यह टेस्टिंग होना शुरू होता है उसके करीब एक वीक बाद में आपको सभी को अप्डेट पुश कर दियाता है सभी बड़े अराम से अप्डेट हो कर लेते हैं और उससे ट ज़िवास के लिए कुछ टाइम के लिए रोक लिए पता नी रीजन क्या है मुझे पता समय में आया नि रेड्मी 4 के लिए कुछ मेरे आसपर उसमें रहने वाले रेड्मी 4 उसर है वो बोलते हैं मैं को अप्डेट नहीं मिला तूने वीडियो बना दिया ऐसे विए वैसे ह होता है कुछ लोग कुछ कारण से वैसे पुष्ट किया है तक उसकारण की वर से रोक लिया है में भी हो सकता है Redmi 4 यूज़ को भी update मिल गया हो अगर आपको Redmi 4 यूज़ करते हैं आपको अब्रेट मिल गया हो तो कमेंट बोक्स में यस लिख दीजिएगा अगर नहीं मिला तो लिखने की जरूरत नहीं है मत समझ जाएंगा को अभी तक अब्रेट करने कोशिश करूँगा लेकि तब तक आपको वेट करना पड़ेगा लेकिन आप बता दिया कि उनको भी update पुश क कर दिया गया है कुश रिंडाम उसको और हो सकता है में भी आने वाले संदे तक उससे पहले पिरे तक आपको रेटमी वाइवन वाइवन लाइट करना सभी डिवास सभी यूसर को मिल जाए होप तो यह लगा कि शामी ने कंफर्म किया था कि दिसंबर के महिने में सभी जो जो सपोर्ट करते हैं सभी डिवसमें मैं यूग इस टेवल अप्डेट रहने को मिल जाएगा आप देखते हैं नहीं मिलता नहीं मिलता वह बात अपर इस वीडियो में ता ही था इस वीडियो को लाइक है में रखते हैं 200 लाइक आप ऐसे ही कंप्लेट कर दोगे तो पताफ पीडने गे अर रिंद एं।